24 अप्रैल 1973 को जन्मे Sachin Ramesh Tendulkar एक सम्मानित भारतीय पूर्व अंतर्राष्ट्रीय cricketer हैं, जिन्होंने न केवल खेल की शोभा बढ़ाई, बल्कि भारतीय राष्ट्रीय टीम की कप्तानी भी की और क्रिकेट इतिहास में अब तक के सबसे महान बल्लेबाजों में से एक के रूप में अपना नाम दर्ज कराया। खेल पर उनका प्रभाव अतुलनीय है। कई रिकॉर्ड और प्रशंसाएं उनकी महान स्थिति को रेखांकित करती हैं। तेंदुलकर की क्रिकेट यात्रा 11 साल की उम्र में शुरू हुई। उन्होंने 15 नवंबर उन्नीस सौ नवासी को Karachi में Pakistan के खिलाफ Test match में पदार्पण किया। यह एक उल्लेखनीय उपलब्धि थी, क्योंकि उस समय वह केवल 16 वर्ष के थे। अगले 24 वर्षों में उन्होंने घरेलू क्रिकेट में Mumbai और अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर भारत का प्रतिनिधित्व किया और अपने उल्लेखनीय कौशल और समर्पण से एक अमिट छाप छोड़ी। उनकी असाधारण बल्लेबाजी क्षमता ने उन्हें एक दिवसीय अंतर्राष्ट्रीय वनडे में 18,000 से अधिक रन और Test मैचों में 15,000 से अधिक रन बनाने की अनुमति दी, जिससे वह दोनों प्रारूपों में सर्वकालिक सर्वाधिक रन बनाने वाले खिलाड़ी बन गए। इसके अतिरिक्त उन्होंने मैदान पर लगातार शानदार प्रदर्शन करते हुए अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट में सबसे अधिक मैन ऑफ the match पुरस्कार प्राप्त करने का रिकॉर्ड भी अपने नाम किया है। क्रिकेट इतिहास के इतिहास में तेंदुलकर की उपलब्धियां अद्वितीय हैं। 2002 में Wisden ने उन्हें महान डॉन ब्रैडमैन के बाद सर्वकालिक दूसरे सबसे महान टेस्ट बल्लेबाज और विव रिचर्ड्स के बाद दूसरे सबसे महान एक दिवसीय बल्लेबाज के रूप में स्थान दिया था। तेंदुलकर के शानदार करियर में उन्हें 2002 आईसीसी चैंपियंस ट्रॉफी जीतने वाली टीम का हिस्सा भी देखा गया और उन्होंने संयुक्त विजेता के रूप में जीत साझा की। हालांकि उन्हें सर्वोच्च गौरव 2011 में मिला जब उन्होंने भारत की विश्व कप जीत में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई, जो छह विश्व कप मैचों में उनकी पहली जीत थी। विशेष रूप से विश्व मंच पर उनकी निरंतर उत्कृष्टता को प्रदर्शित करते हुए उन्हें 2003 विश्व कप में प्लेयर ऑफ द टूर्नामेंट नामित किया गया था। क्रिकेट के मैदान से परे तेंदुलकर ने भारतीय समाज में महत्वपूर्ण योगदान दिया। उन्होंने खेल से परे देश के प्रति अपनी प्रतिबद्धता को प्रदर्शित करते हुए 2012 से 2018 तक नामांकित राज्यसभा में संसद सदस्य के रूप में कार्य किया। उनके समर्पण और प्रभाव को भारत सरकार ने उचित रूप से मान्यता दी, जिसने उन्हें अर्जुन पुरस्कार उन्नीस खेल रत्न पुरस्कार उन्नीस सौ सत्तानवे, पद्मश्री उन्नीस सौ अट्ठानवे और पद्म विभूषण 2008 जैसे प्रतिष्ठित पुरस्कार दिए। नवंबर 2013 में उनकी सेवानिवृत्ति के बाद उन्हें भारत के सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार भारत रत्न से सम्मानित किया गया, जो राष्ट्र के प्रति उनके अद्वितीय योगदान का एक प्रमाण है। उल्लेखनीय रूप से वह यह सम्मानित सम्मान पाने वाले पहले खिलाड़ी बने, जिससे एक राष्ट्रीय आइकन के रूप में उनकी स्थिति और मजबूत हो गई। तेंदुलकर का प्रभाव वैश्विक स्तर पर बढ़ा। टाइम पत्रिका ने उन्हें 2010 में दुनिया के सबसे प्रभावशाली लोगों की सूची में शामिल किया। 2010 में उनकी उल्लेखनीय उपलब्धियों को तब स्वीकार किया गया जब उन्हें अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट परिषद में वर्ष के सर्वश्रेष्ठ cricketer के लिए सर गारफील्ड सोबर्स ट्रॉफी से सम्मानित किया गया। आईसीसी पुरस्कार अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट समुदाय पर उनके प्रभाव की पुष्टि करते हैं। 2012 में एक दिवसीय अंतर्राष्ट्रीय मैचों से संन्यास लेने और नवंबर 2013 में अपने 200वें Test match के बाद क्रिकेट के सभी प्रारूपों को अलविदा कहने वाले तेंदुलकर ने छह अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट मैचों और चौंतीस हजार तीन सौ सत्तावन रनों के विस्मयकारी कुल स्कोर के साथ अपने शानदार करियर का समापन किया। उनकी विरासत कायम है, जैसा कि 2013 में Wisden क्रिकेटर्स अलमनैक की 150वीं वर्षगांठ के अवसर पर सर्वकालिक टेस्ट विश्व एकादश में उनके शामिल होने से पता चलता है। इस प्रतिष्ठित टीम में तेंदुलकर महान विव रिचर्ड्स के साथ खड़े थे, जो द्वितीय विश्व युद्ध के बाद के युग के एकमात्र विशेषज्ञ बल्लेबाजों का प्रतिनिधित्व करते थे। इसके अलावा 2019 में तेंदुलकर को क्रिकेट में सर्वोच्च सम्मानों में से एक मिला ICC cricket hall of fame में शामिल होना, जो खेल पर उनके स्थायी प्रभाव और प्रभाव का एक प्रमाण है। उनके पचासवें जन्मदिन पर उनके योगदान को अनोखे तरीके से याद किया गया, क्योंकि सिडनी क्रिकेट ग्राउंड ने प्रतिष्ठित ब्रायन लारा के साथ उनके नाम वाले गेटों के एक सेट का अनावरण किया, जो मैदान पर लारा की 277 रनों की यादगार पारी की तीसवीं वर्षगांठ के साथ मेल खाता था। यह भाव तेंदुलकर की स्थायी विरासत और क्रिकेट जगत पर उनके स्थायी प्रभाव के लिए एक उपयुक्त श्रद्धांजलि के रूप में कार्य करता है। संक्षेप में, Sachin Tendulkar की एक युवा प्रतिभा से क्रिकेट के दिग्गज तक की यात्रा प्रतिभा, दृढ़ संकल्प और खेल कौशल की गाथा है। उनके रिकॉर्ड, पुरस्कार और दुनिया भर में प्रशंसकों की प्रशंसा उनके अद्वितीय कौशल और खेल के प्रति जुनून के प्रमाण के रूप में खड़े हैं।
क्रिकेट की सीमाओं से परे उन्होंने भारतीय समाज पर एक अमिट छाप छोड़ी है, जिससे वह आने वाली पीढ़ियों के लिए एक सच्चे प्रतीक और प्रेरणा बन गए हैं।